ये सरकार का तख्त मुबारक है, 700 साल पुराना, एक कील नहीं, एक जॉइंट नहीं, माशाल्लाह वन लकड़ी का वन पीस का है। ये सरकार का खिलने का पेड़ है, ये 700 साल पुराना सरकार ने अपने हाथ से लगाया था। ये माशाल्लाह चांदी, ये पूरी चांदी है, ये सरकार का टाइम का गेट है।
तो ये पूरी चांदी है।
ये बहुत हैवी है, दो गेट है माशाल्लाह।
New day new vlog new location. मैं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ गाजियाबादी। आज मैं आपको लेकर आ गया हूं दिल्ली में चिराग दिल्ली जगह पर, और यहां पर आज मैं आपको दिखलाने वाला हूं हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद की dargah, जिनको roshan chiragh dehlavi भी कहा जाता है। तो ये व्लॉग काफ़ी ख़ास होने वाला है, तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं ये व्लॉग। व्लॉग स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो जल्दी से शुरू करते हैं ये व्लॉग। पतली पतली गलियों में से निकलकर अब हम यहाँ आ गए हैं। यहाँ आप देखेंगे आपको जो है नान सिकते हुए गरम गरम नान आपको खाने के लिए मिलेंगे यहाँ पे। ये आप यहाँ पे होटल है, तो आप यहाँ पर आकर कुछ भी खा पी सकते हैं। यहाँ पर dargah के पास में ही आपको ये चादरें वगैरह यहाँ से आपको मिल जाएंगी, फूल मिल जाएंगे, ये आप यहाँ से ले सकते हैं। ये है dargah का यहाँ से मेन एंट्री गेट, यहाँ से हम चल रहे हैं अंदर। तो ये है गाइस इसका ये मेन गुंबद, ये मेन एंट्री गेट, ये आप ये यहाँ से देख सकते हैं। और ये जो मेन एंट्री गेट, इसकी अगर मैं बात करूँ तो इसको ऐसा बतलाया जाता है कि ये चांदी का है ना। तो ये भाई हमें इसकी गेट के बारे में सारी डिटेल बताने वाले हैं।
ये सरकार का टाइम का गेट है, ये लकड़ी का ये सरकार ने अपने हाथ से लगाया था, 700 साल पुराना है। आप एक मिसाल देता हूँ आपको, ये कहते हैं जैसे लकड़ी भी आपके टाइम की लकड़ी होगी उसमें दीमक माशाल्लाह गल जाएगी, ऐसी लकड़ी अब तक गली नहीं गई है। ये अभी काम हुआ है चांदी का इसके ऊपर, ये इसलिए चांदी लकड़ी छुप चुकी है इसके अंदर।
जी।
ये माशाल्लाह चांदी, ये पूरी चांदी है, ये सरकार का टाइम का गेट है।
तो ये पूरी चांदी है,
ये बहुत हैवी है, दो गेट है माशाल्लाह
तो ये पूरा चांदी का गेट है ना,
जी। इसके अंदर लकड़ी है जो भी जी।
इसके अंदर लकड़ी लगी हुई है। ओके, और वो हजरत ने खुद लगाई थी, अपने हाथ से लगाई थी 700 साल।
सरकार ने अपने हाथ से लगाया था, ये 700 साल पुराना गेट है, सरकार के टाइम का गेट है ये।
तो गाइस ये आप देख सकते हैं, ये भी जो है ये चांदी का ये गेट है। अभी चल रहे हैं हम अंदर, और अंदर जो है मैं आपको dargah की ziyarat भी कराने वाला हूँ। तो अंदर चलते हैं, आइए।
तो गाइस यहाँ है, ये है इसका मेन एंट्री गेट। यहाँ से हमने एंट्री की है और एंट्री करने के बाद सामने की तरफ एकदम मस्जिद हमें यहाँ देखने के लिए मिलती है। ये मैं आपको दिखलाने वाला हूँ। तो गाइस ये मेन एंट्री गेट ये मैंने आपको दिखलाया था। इधर आप देखेंगे तो वज़ू खाना यहाँ पर बना हुआ है, काफ़ी बड़ा। ये आप यहाँ से देख सकते हैं, ये वज़ू खाना। और यहाँ से हम चलेंगे सामने की तरफ, हम देखेंगे तो मस्जिद बनी हुई है, ये आप देख सकते हैं। ये हमारे रागिब भाई हैं। तो रागिब भाई कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह भाई। तो आसिफ भाई के ज़रिए ही यहाँ तक हम पहुँचे हैं दोस्तों। यहाँ पे आने का काफ़ी दिन से मन था और फाइनली समझिए कि आज जो है तमन्ना हमारी पूरी हो गई है और काफ़ी बेहतरीन भी लग रहा है।
जी
आसिफ भाई पूरी जानकारी आपको देंगे। इनके वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा।
Thank you Ragib भाई। तो गाइस ये आप देख सकते हैं, ये है मस्जिद। गाइस ये आप देख सकते हैं ये मस्जिद, पांचों टाइम की नमाज का यहाँ टाइम लिखा हुआ है। एक बार मस्जिद के अंदर चलते हैं। तो गाइस ये आप देख सकते हैं मस्जिद, मस्जिद के बराबर में यहाँ पर है ये किचन, ये आप देख सकते हैं। तो गाइस ये जो किचन है रोज़ाना यहाँ पे अगर आप ईशा की नमाज़ यहाँ के बाद जो भी यहाँ पर जो गरीब लोग, तबके के लोग या जो भी ज़रीन लोग यहाँ पर आते हैं उनको जो है यहाँ पर खाना पेश किया जाता है, जिसे हम लंगर भी कह सकते हैं कि जैसे लंगर होता है इस तरह से यहाँ पर भूखे लोगों को खाना खिलाया जाता है रोज़ाना। अभी मैंने दिखलाई आपको मस्जिद और अभी हम चलने वाले हैं यहाँ पर मैं दिखाने वाला हूँ मैं ये dargah roshan chiragh e dehlavi की। यहाँ पर हमारे एक साथी यहाँ पे हमें मिल गए हैं और ये इसमें हमें हमारी हेल्प करने वाले हैं। तो भाई साहब नाम क्या आपका?
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व तआला व बरकातुहू। मैं आज मैं आप सभी का दुआ को सैयद हुनैल अहमद नसीरी इंचार्ज ऑफ सैयद हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह गद्दी नशीन। आइए मैं आपको सरकार के बारे में वाक़या बताता हूँ। सरकार के पानी से चिराग कहाँ से?
हम्म
सरकार ने पानी से चिराग रोशन किया था। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की बाउली थी, अपने पीर मुर्शिद की बाउली थी। वहाँ पे माशाअल्लाह जाके चिराग रोशन करे करे थे, क्या कहते हैं बादशाह ने पूरे दिल्ली में तेल देना बंद कर दिया था।
हम्म
और रात को दोपहर को किले में काम चल रहा था और रात को हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की बाउली में काम चल रहा था। माशाअल्लाह फिर एक हफ्ते मजदूर लोग सोए नहीं थे।
हम्म।
अब ये पूरा तेल वेल सारी चीज़ें पूरी बंद कर दी। अब पीर मुर्शिद से बोला हुजूर अब क्या करें? उन्होंने नसीर अब क्या कर सकते हैं। अब इसलिए सरकार ने माशाअल्लाह इतने सारे घड़े लिए, पानी भरा अपनी हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की अपने पीर मुर्शिद की बाउली से। इसलिए वहाँ से एक बत्ती जलाई माशाअल्लाह, चिराग लेके उसमें रोशन करा, घड़ों में उससे पानी भरा, बत्ती लगा के चिराग रोशन किया। फिर माशाअल्लाह इस सरकार का इसलिए लक़ब दिया हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन chiragh e dehlavi रहमतुल्लाह अलैह।
ये सरकार का तख्त मुबारक है, 700 साल पुराना, एक की नहीं, एक जॉइंट नहीं, वन पीस का तख्त मुबारक है। सरकार इसके ऊपर इबादत करते थे। सामने तख्त मुबारक है, आइए मैं आपको तख्त मुबारक दिखाता हूँ सरकार का।
तो गाइस अभी हम देखने वाले हैं तख्ते मुबारक, जिस पर बैठकर उन्होंने 40 दिन का चिल्ला किया था, तो वो तख्ते मुबारक मैं आपको यहाँ पर दिखलाने वाला हूँ।
ये सरकार का तख्त मुबारक है, 700 साल पुराना, एक कील नहीं, एक जॉइंट नहीं, माशाल्लाह वन लकड़ी का वन पीस का है। आप अच्छे से चेक करिए माशाल्लाह। सरकार इसके ऊपर इबादत करते थे, हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह इसके ऊपर इबादत करते थे। माशाल्लाह सरकार ने इसकी इबादत करी और ख्वाजा बंदा नवाज़ को रवाना करा था पालकी ख्वाजा बंदा नवाज़ में, और सरकार ने तख्त मुबारक अपने पास रखा था। सरकार ने 40 दिन का चिल्ला खींच के ख्वाजा बंदा नवाज़ को रवाना करा था।
जी जी जी, माशाअल्लाह माशाअल्लाह,
ये माशाल्लाह सरकार ने पालकी ख्वाजा बंदा नवाज़ को दी, तख्त मुबारक अपने पास रखा था। आप आराम से चेक करिए माशाल्लाह वन पीस का ये देखिए, पहले के माशाल्लाह आपकी लकड़ियों में सड़ जाती है, वो दीमक लग जाती है, ऐसा मुबारक है, तख्त मुबारक ऐसा ही है, 700 साल पुराना, अब तक एक कुछ भी नहीं हुआ इसमें, ना गली ना दीमक ली।
जी जी माशाअल्लाह।
आप अच्छे से चेक करिए
तो गाइस आप देख सकते हैं तख्ते मुबारक, ये आप देखिए 700 साल पुराना तख्ते मुबारक है और आज तक ये जस का तस है, ये आप देख सकते हैं। ये गाइस आप देखिए इसमें पूरे में कहीं भी कोई एक कील भी आपको यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलेगी। तो ये आप देख सकते हैं, ये देखिए आप, ये देखिए।
पूरा माशाल्लाह वन पीस का ही है।
तो इनके साथ में यहाँ पर जो सरकार के मुरीद हैं उनकी यहाँ पर ये dargah बनी हुई है।
बाकी सरकार के खलीफा भांजे भी हैं, हज़रत ख्वाजा कमालुद्दीन अल्लामा, हज़रत ख्वाजा मौलाना ज़ैनुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। ये सरकार के खलीफा भांजे ये रहे। हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने माशाल्लाह शादी नहीं करी थी। हम सरकार के सिलसिले से चल रहे हैं हज़रत ख्वाजा कमालुद्दीन अल्लामा के। माशाल्लाह ये सरकार के खलीफा भांजे, माशाल्लाह जो हमारी सिलसिला चला जा रहा है सरकार के सिलसिले से ही है। ये भी माशाल्लाह सरकार के खलीफा भांजे हज़रत ख्वाजा मौलाना ज़ैनुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। ये माशाल्लाह सरकार के खलीफा भांजे हज़रत ख्वाजा मौलाना ज़ैनुद्दीन शेख रहमतुल्लाह अलैह,
हज़रत ख्वाजा मौलाना ज़ैनुद्दीन, माशाअल्लाह।
मौलाना ज़ैनुद्दीन।
तो गाइस ये आप देख सकते हैं, ये पूरी इसकी डिज़ाइनिंग, ये आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत इसको बनाया हुआ है।
बाकी सरकार को अपने दिल में माशाल्लाह सुकून पसंद था। अपने पीर मुर्शिद से बोला, हुज़ूर मुझे ऐसी जगह भेजिए जहाँ पे जिसे मैं बुलाऊँ अपने दर पे। फिर सरकार ने अपना हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने माशाल्लाह सरकार को यहाँ पे भेजा। जो इस दर पर आता है वही सरकार के यहाँ पर आता है माशाल्लाह। इसलिए सरकार को अपने दिल में पूरा सुकून था माशाल्लाह, अब तक सुकून ही नहीं है। बाकी सरकार का उर्स मुबारक आता है 17 रमज़ान माशाल्लाह, 687 में उर्स आएगा। एक ही दिन माशाल्लाह भीड़ रहती है पूरे दिन सरकार में, वो भी 17 रमज़ान को। अगले दिन माशाल्लाह वो पूरा सन्नाटा हो जाता है। बाकी हमें खुद्दाम रहते हैं यहाँ पे।
चलिए अंदर चलते हैं, देखते हैं।
ये हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन रहमत, हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद roshan chiragh dehlavi रहमतुल्लाह अलैह माशाल्लाह सरकार ने चिराग रोशन किया था अपनी हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की बावली से माशाल्लाह।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह
सरकार में बहुत सुकून पसंद है, सरकार को माशाल्लाह सुकून ही पसंद था। अपने पीर मुर्शिद से मुझे ऐसी जगह भेजी हुज़ूर जिसे मैं बुलाऊँ। इसलिए सरकार ने हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद roshan chiragh dehlavi रहमतुल्लाह अलैह, इसलिए माशाल्लाह पूरी दिल्ली सरकार के नाम से फेमस है, चिराग दिल्ली नाम माशाल्लाह,
माशाअल्लाह।
चिराग दिल्ली से नाम से ही है।
अभी अब मैंने अंदर से आपको दिखलाई roshan chiragh dehlavi की ये dargah. अभी यहाँ पर और क्या क्या है यहाँ पर, ये भी मैं आपको यहाँ पर दिखलाने वाला हूँ। तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं। तो भाई ये आप देख सकते हैं यहाँ पर और भी उनके जो शागिर्द यहाँ पर रहे हैं उन सबकी यहाँ पर कब्रें बनी हुई हैं। तो ये आप यहाँ देख सकते हैं। ये आप देखिए, यहाँ पर मैंने दिखलाया था वो तख्त आपको जिस पर हज़रत ने 40 दिन का चिल्ला यहाँ उस पर तख्त किया था। तो यहाँ पर वो तख्त रखा हुआ है। और यहाँ पर ये दोनों जो आप ये देख रहे हैं कब्रें, यहाँ पर ये दोनों हज़रत के जो हैं भांजे हुआ करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं।
तो भाई अभी हमें बतलाने वाले हैं चिश्तिया ख़ानदान की जो गद्दियाँ हैं कहाँ से शुरुआत हुई थी, और यहाँ बतलाते हैं कि यहाँ पर आकर जो है वो गद्दियों का सिलसिला मतलब आगे नहीं बढ़ा था। तो ये भाई हमें क्लियर करने वाले हैं। हाँ जी।
बाकी सरकार से ख्वाजा गरीब नवाज से सिलसिला चला रहा है। ख्वाजा मोइनुद्दीन की माशाअल्लाह पहली गद्दी थी, ख्वाजा गरीब नवाज की पहली गद्दी, फिर उसके बाद ही ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, फिर तीसरी गद्दी आई बाबा फरीद पाकिस्तान, और फिर चौथी गद्दी आई हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया, फिर पाँचवीं गद्दी आई हज़रत ख्वाजा नसरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत निज़ामुद्दीन वाले ने गद्दी दी हज़रत ख्वाजा नसरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह। माशाअल्लाह पाँचवीं गद्दी सरकार के पास है और छठी गद्दी सरकार ने किसी को नहीं दी है।
गाइस अभी हम देखने वाले हैं वो पेड़ जो roshan chiragh e dehlavi ने खुद ही लगाया था। तो चलते हैं आगे और वो दिखलाता हूँ वो पेड़।
ये सरकार का खिन्नी का पेड़ है, ये 700 साल पुराना सरकार ने अपने हाथ से लगाया था। ये इस पे माशाल्लाह गर्मियों में खिन्नी गिरती है ये और ज़ायरीन आते हैं सरकार में, मेहमान लोग आते हैं, खिन्नी खाते हैं माशाल्लाह सरकार में आके। ये सरकार का टाइम का खिन्नी का पेड़ है ये।
ये आप देख सकते हैं, ये है वो खिन्नी का पेड़ जो ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद ने खुद अपने हाथों से लगाया था और ये पेड़ अभी भी बरकरार है। तो आप देख सकते हैं लगभग 600 से 700 साल लगभग हो चुके हैं और ये पेड़ अभी भी बरकरार है माशाअल्लाह। आज के इस व्लॉग में मैंने आपको ज़ियारत कराई हज़रत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद, जिनको roshan chiragh e dehlavi भी कहा जाता है, इनकी dargah की। तो होपफुली ये व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, इन चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक और नए व्लॉग में, तब तक के लिए good bye, thank you so much, जय हिंद।